मेरे दोस्तों आज प्रसना वली 36 का जो NCRT बुक तेंथ कलास का प्रसन करमांक एक का सात्मा नमर भाग को इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्फ करेंगे यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आईए देखते हैं क्या प्रसन कर रहा है कि निवन समी करनों के युगमों को रैखिक समी करनों के युगम में बदल करके हल कीजिए ठीक है इसे क्या करना है रैखिक समी करनों के युगम में इसे बदल करके हमको हल करना है तो देखे इस प्रस्ण को हम कैसे हैं, हम लोग हल करते हैं, तो यहां क्या है प्रस्ण कि 1 बटा 10, 10 बटा x पलस y बराबर 2 बटे x माइनस y बराबर 4 है, ठीक है, अब इसे क्या करना है हमको, कि यहां ऐसे हम लिख सकते हैं इसको, क्या लिखेंगे, 10 और कोष्ट में 1 बटे x पलस y, ठीक है, फिर पलस, इसको लिख सकते हैं, दो कोष्ट में 1 बटे x माइनस y बराबर 4, जो समी करन 1, हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि 2 में 1 से गुना करेंगे तो 2 से होगा, इस तरह से लिख सकते हैं, फिर यह दूसरा समी करन है, इसको भी लिख सक लेखते हैं इसको अब ऐसे लिखने के बाद किया कड़ेंगे हम यहां पड़ें यह दोन्स समी करम में देख रहे हैं क्या राधा को एक बट्द एकिस प्रण y, बड़ावर हम इसको क्या माल लेते हैं, u, और एक बटे, x-y बड़ावर क्या, b, इसको हम माल लिए, जब यहाँ पर माल लेंगे, तब क्या लिखेंगे हम यहाँ, देखें, 2 u लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 2 u पलस 2 b, बड़ावर 4, जो समीकरन क्या हो जागा, एक हो जागा, फिर यहाँ पर क्या लिखेंगे, 15 u minus 5 b, बड़ावर क्या, minus 2, समीकरन क्या हो जागा, यहाँ पर 2 हो जागा, अब जब इतना हो गया हमको, तो अब क्या करना है हमें, कि यहाँ पर, अब हमको क्या करना पड़ेगा यहां पर इसको विलोपन विधी से हम लोग हल करते हैं वीजगा नहीं थी है कि किसी विधी से आप इसे क्या कर सकते हैं हल कर सकते हैं तो हम यहां पर इसे विलोपन विधी से हल करते हैं तो बिलोपन विदी से हल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? या नहीं तो u digit को सेम करना पड़ेगा? नहीं तो भी digit का, ठीक है? तो इसे क्या कर लेते हैं हम? कि समीकरन एक में देखेंगे u से पहले क्या है? तो ये समीकरन 2 में इससे 10 से गुना कर लेंगे और समीकरन 2 में जो u से पहले जो दिया हुआ है 15 दिया हुआ है तो इसमें 1 में गुना कर लेंगे ठीक है? अब यहां देखेंगे गुना करेंगे अब हम क्या करेंगे, दोस में 15 से गुना करेंगे, पंदर दाहें 150, यू पलस, पंदर रुनना 30 भी बरावर पंदर चो का 60, फिन क्या होगा, 150 यू माइनस, दोस पसे, 50 भी बरावर माइनस क्या होगा, यहां 20, गुना करेंगे, तो अब इसे हम क्या करेंगे, यहां पर, तो यहाँ minus तो यहाँ minus तो यहाँ minus हो जाएगा ठीक है? अब क्या करेंगे हम? इसे यह cut हो गया अब देखे 30 भी है और plus 50 भी देखे क्या होगा? 80 भी बड़ावर 60 यहाँ 20 तो यह भी 80 हो जाएगा भी बड़ावर क्या होगा? 80 और बटे 80 यह कर जा कितना एक मरत में तो B बराबर क्या आ गया तो यहाँ पर हमको 1 आ गया अब यहाँ पर B बराबर 1 आ गया लेकिन हमको क्या यहाँ U और B दोन माने थे तो B बराबर तो पता चल गया अब U बराबर निकालना है तो क्या करेंगे किसी भी समीकरन में हम भी का मान रख लेंगे जिसे के हमको u का value निकल जाएगा तो यहाँ पर लिखते हैं क्या समीकरन एक में ठीक है लिखेंगे क्या समीकरन एक में भी का मान रखने पर ठीक है तो यहां क्या लिखेंगे हम दोस यू पलस टू भी बराबर चार ठीक है अब यहां पर क्या करेंगे दोस यू पलस टू गुने भी कमान एक बराबर क्या हो गया चार अब यहां लिखेंगे क्या दोस यू पलस टू बराबर क्या हो गया चार, अब लिखेंगे यहां दौस यू बरावर चार पलस में दो है, यह अदर आएगा माइनस में हो जाएगा तो दौस यू बरावर दो हो गया तो अब हम यू बरावर लिखेंगे, तो क्या होगा, दो बटे में 10, दो एकम दो, दो पंचे 10 तो u बराबर क्या हो गया एक बटे 5 हो गया अब यहां क्या हो गया कि u का मान और b का मान तो हमें पता हो गया लेकिन यहां पर जो हम माने थे एक बटे x पलस y बराबर क्या माने थे u माने थे तो x और y का मान हम को इसमें ग्याद करना पड़ेगा कि x और y का मान है कितना ठीक ह तो यहाँ आप देखेंगे हम लिखेंगे क्या अब अब देखेंगे लिखेंगे एक बटे x पलस y बराबर कितना था u ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा एक बटे x पलस y बराबर u का मान कितना हमको पता है तो एक बटे हमको 5 पता है तो इसको लिखेंगे x पलस y बराबर क्या हो गया यहां 5 ठीक है इसको हम equation अब क्या मानेंगे हम इसको 3 मान लेते है ठीक है फिर इसके बाद क्या है एक वट्टे x-y बराबर 1 तो क्या करेंगे x-y बराबर क्या एक हो गया जो समीकरन इसे क्या मानेंगे हम 4 मान लेंगे अब यह क्या करना है हमको जो समीकरन 3 और समीकरन 4 को फिर से हमको हल करना है और उसको हल करने के बाद हमको क्या करना है कि असानी से हमको X और Y कमान पता हो जागा तो यहाँ पर देखिए हम क्या करते हैं लिखते हैं क्या X पलस Y बडाबर हमको 5 आगे जो समीकरन ये 3 हो गया और फिर x-y बड़ाबर क्या 1, जो सम्मीकरन क्या हो गया, यहां 4 हो गया, अब इसे क्या करेंगे हम, इसे हम जोर देते हैं, क्या लिखेंगे यहां पर, जोरने पर, ठीक है, तो देखें, x, x को जोरेंगे क्या होगा, 2x, और पॉलस में y है, और माइनस में इसको जोरेंगे तो कर जागा इसको जो रेंगे यहां पर 6 हो जागा तो x बराबर क्या होगा 6 बटे 2 तो क्या होगा 2 3 6 मतलब यहां पर हमको x बराबर क्या पता चल गया 3 जब x बराबर 3 पता चल गया और y का मान निकालना है तो किसी भी समी करन मान रख लेते हैं x का तो रख लेते हैं 3 में करेंगे एकस पलस य बड़ाबर 5 हो गया अब लिखेंगे क्या थीरी पलस य बड़ाबर 5 हो गया अब यहां पर लिखेंगे य बड़ाबर 5 प्लस में आएगा तो इधर माइनस होगा वाई बराबर टू हो गया तो इसलिए हमको यहाँ पर क्या पता चल गया एक्स बराबर थीरी और वाई बराबर टू तो दोस्तो आप लोगों को कर वीडियो अच्छा लग गया होगा तो एक लाइक करेंगे और चैनल को में नहीं आ जाता है या नहीं तो आप क्या करेंगे असानी के लिए एसकी इसट मार लेंगे जिसे के आप बहतरीन से बहतरीन एसकोरिंग असानी से आप कर पाएंगे